सो हेलो गाइज, आज का वीडियो तो आपने देख ही लिया होगा कि हम किसके साथ स्टार्ट करने वाले हैं। जी हाँ गाइज, आज का वीडियो स्टार्ट हो रहा है jeremy buendia के साथ, जो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। इवन तो ये अभी कुछ दिन पहले बीमार भी हो गए थे, बट अब ये रिकवरी के रोड पर हैं एंड फीलिंग रियली गुड। साथ ही जेरेमी की खुशी का अब तो कोई अंदाज़ा ही नहीं होगा, कोई लिमिट ही नहीं होगी, क्योंकि अब तक जो टारगेट था वो थोड़ा सा फार फेल्ड लग रहा था, थोड़ा सा दूर लग रहा था, बट अब आफ्टर दिस वीकेंड जो भी हुआ लीजेंड स्पोर्ट्स फेस्ट में, वो डोर पूरी तरह से ओपन हो गया है फॉर एवरी वन आउट दिया, क्योंकि ये चीज़ एक बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि करंट चैंपियन जिसको इतना ज़्यादा डोमिनेटिंग माना जा रहा था, ही हैज़ बीन बीट, और वो भी एक ऐसी फिजिक है जो कि काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड है एंड मोर रिलेटेबल है जेरेमी और ब्रैंडन के जैसे शेप से। और ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जेरेमी buendia के स्टेज पर रिटर्न के लिए, क्योंकि आप यहाँ पर देखोगे तो जैसे कि मैंने रिसेंट वीडियोस में भी बात करी थी कि Kyron was more balance top to bottom, और वही चीज़ जेरेमी के साथ भी है। आई मीन जेरेमी ने हमेशा से ही कॉन्टिन्यूसली अपने लेग्स को ट्रेन करना जारी रखा है, इवन तो ये चीज़ मैटर नहीं करती थी पहले तो मेंस फिजिक डिवीजन में, उसके बाद भी जेरेमी जेरेमी ने हमेशा से ही एक बैलेंस फिजिक की तरफ फोकस करा है। और इस टाइम पर जेरेमी के legs are looking just nuts guys, are looking just like ये क्लासिक में कम्पीट कर सकते हैं अगर चाहे तो। टॉप टू बॉटम एक बहुत ही अच्छा बैलेंस है और साइज साइज भी अच्छा गेन कर रखा है इन्होंने। So maybe next year, but अभी के लिए जेरेमी और भी ज़्यादा इंटेंस समय वर्कआउट करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि जेरेमी ने और उनके कोच ने what what ने इस वीडियो में बताया लास्ट के कुछ वीक्स ही बचे हैं तो एक्चुअली पुश एंड चेंजेस करने के लिए हर एक कमिंग वीक में। देखो अगर एरिन को पिक्चर से आउट कर दिया जाए जस्ट टू सी कि कैसा रहेगा रिजल्ट, तब आई थिंक अब I can say कि jeremy buendia के भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं to get the title for the fifth time. अब तक मैंने ये चीज़ नहीं कही थी, आप लोग जबकि कमेंट्स में मुझसे पूछते ही रहते थे, बट आज आई वुड से दिस, क्योंकि आई रियली फील की शेप में और जो शोल्डर टू वेस्ट रेशियो है जेरेमी का, उस चीज़ में जेरेमी इज टॉप नॉच, मतलब उस चीज़ में जेरेमी को कोई मैच नहीं कर सकता। इनफैक्ट जेरेमी की चार की चार विक्ट्रीज में से जेरेमी कभी भी कम नहीं आए, और लास्ट टाइम यानी कि 2018 में जब इन्होंने लूज करा था, जेरेमी ने सिर्फ इसीलिए टाइटल लूज करा था क्योंकि वो ऑफ थे और साथ ही बहुत सारे ड्रामा से सराउंडेड थे, उनकी पर्सनल लाइफ में बहुत सारी चीज़ें चल रही थी। सो लेट्स सी इस बार क्या होता है। बट अगर कोई भी रिटर्निंग चैंपियन जो कि इतने लंबे गैप के बाद रिटर्न आता है वो ये चीज़ पुल ऑफ कर सकता है, तो वो है सिर्फ मिस्टर नोबडी आउटवर्क्स। और आप लोगों को भी किसी को भी खुद को आउटवर्क नहीं करने देना in terms of liking this video. इतनी स्पीड से लाइक कर दो ये वीडियो कि बस आप बीट कर दो अपने सारे कॉम्पिटिशन को। और nick walker nick walker की ये अपडेट देखने के बाद तो निक को बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं हॉलीवुड से नेक्स्ट इनक्रेडिबल हल्क की मूवी में कास्ट करने के लिए एज अ हल्क, क्योंकि बॉस निक को कास्ट करा तो सीजीआई और वीएफएक्स वगैरह के जो करोड़ों रुपए खर्च होते हैं वो सब बच जाएंगे। लगते ही ये कुछ ऐसे बीस्ट हैं। वेल एनीवेज गाइस, ये निक की अपडेट है पोस्ट वर्कआउट सेशन, और आई बिलीव निक ने यहाँ पर आर्म्स ट्रेन करे होंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि निक के आर्म्स इस अपडेट में तो उनकी पूरी फिजिक को डोमिनेट कर रहे हैं। इवन निक का इंप्रूव्ड चेस्ट भी, निक के पैक्स भी कम लग रहे हैं इन फ्रीकिश आर्म्स के आगे। बट इट डजंट मीन कि निक का चेस्ट इंप्रूव नहीं हुआ, इट जस्ट यहाँ पर निक का एक दूसरा मसल काफी पम्प्ड है, क्योंकि निक के साइड चेस्ट पोस्ट में चेस्ट तो हम देख ही चुके हैं उनका कितना जबरदस्त लग रहा है, कितना स्ट्रॉन्ग लग रहा है। एंड इवन दो लोग बहुत ज्यादा रूट कर रहे हैं डायरेक्ट की तरफ फॉर द ऑब्वियस रीजन, जो मैंने आपके साथ पहले भी कई वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस करा है। बट ये साल मुझे तो ऐसा अनप्रेडिक्टेबल सा लग रहा है हर एक डिवीजन के लिए कि टॉप थ्री टॉप फोर के जो भी कंटेंडर हैं उनमें से कोई भी टाइटल लेकर जा सकता है, क्योंकि let's be honest guys, Kyron को मेंस फिजिक में टाइटल लेकर जाते हुए किसी ने भी नहीं देखा था, ना ही आर्नोल्ड क्लासिक में सैमसन को टाइटल लेकर जाते हुए किसी ने देखा था, और ना ही लास्ट ईयर बिग रैमी को लूज करते हुए और डेरेक को सेकंड प्लेस पर मूव होते हुए किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं करा था। तो इस वक्त जिस लेवल की कंपेटिटिवनेस हर एक डिवीजन में है और जिस तरह से जजेस सबको सरप्राइज कर रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। ये भी पूरी तरह से पॉसिबल है कि निक टाइटल ले जाएं। I know बहुत से लोगों को सुनकर यकीन नहीं हुआ होगा, but this physique already is a specimen guys, जो अपनी पीक पर आती है, फ्रीकिश मसल्स होल्ड करती है, फ्रीक फैक्टर होल्ड करती है, कंडीशन ऑफ सेपरेशन कहीं भी नेल नहीं करती और शेप, अब तो शेप को भी और अपनी वेस्ट को भी निक ने काफ़ी इंप्रूव करा है। बट चाहे जो भी हो गाइस, ये चीज़ nick walker और KRIZO को मैं साथ में आर्म्स ट्रेन करते हुए देखना चाहता हूँ। आई मीन वो एक ज़बरदस्त वायरल वीडियो होगा क्योंकि एब्सोल्युटली रिडिकुलस दोनों के ही आर्म्स हैं। निक के आर्म्स भी ट्रेन करने के बाद 25 इंचेस के ईजिली हो जाते होंगे और KRIZO ये तो ऑलरेडी 25 के ही कैरी करते हैं। सो एनीवेज KRIZO इस बार गाइस एक डार्क हॉर्स हैं इस बार के लाइनअप पर, क्योंकि इंप्रूवमेंट्स का जो लेवल और जो कैलिबर KRIZO ने दिखाया इस साल, दैट इज रियली इंप्रेसिव। और अभी भी रुके नहीं, KRIZO जानते थे कि उन्हें अपनी बैक को इंप्रूव करने की ज़रूरत है और अभी भी उस एस्पेक्ट को और ब्रिंग अप करने के लिए KRIZO कॉन्टिन्यूसली उसी एरिया में काम कर रहे हैं। तो चाहे वो लैट्स उनके अभी भी बहुत ज़्यादा स्कोप रखते हो इंप्रूवमेंट्स का, अपनी बैक की थिकनेस को, अपनी बैक की राउंडनेस को KRIZO ने सिग्निफिकेंटली अप कर लिया है और इस बात को कोई डिनाई नहीं करेगा क्योंकि वो थ्री डीनेस ऐड करी जा चुकी है जो KRIZO से नो वन वाज एक्सपेक्टिंग। मतलब एक तरह से सरप्राइज कर दिया KRIZO ने अपने इस साल के पैकेज से। रेगुलर ये वर्कआउट वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं अपने हर एक वीडियो में ये नट्स लग रहे हैं, मतलब जो रिफाइनमेंट इनकी फिजिक में आता जा रहा है हर एक वीक के साथ, जो फ्रेशनेस इनकी फिजिक में पता लग रही है वो बहुत ही रेयर है गाइस। जो नेचुरल थिन स्किन आप देख रहे हो, कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि कभी भी कोई इंजरी रह चुकी है या फिर कुछ भी अलग से इन्हांसमेंट के लिए चीजें इंजेक्ट करी गई हैं स्किन के अंदर। Nothing at all, just a clean thin skin and crazy level of separation. चाहे ये खुद को एट्थ प्लेस पर देख रहे हो जो इन्होंने अपने लास्ट वीडियो में भी बताया था, बट मैं मैं तो इस वैस्कुलर और एस्थेटिक मसल बैलेंस के साथ KRIZO को देख रहा हूँ as high as six and it feels like थोड़ा सा ऑफ लेने के बाद वापस आ गए हैं जिम में Blessing Awodibu, और इस बार एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग माइंडसेट के साथ, क्योंकि जाते टाइम भी ब्लेसिंग ने क्लियर कर दिया था कि इस बार वो स्टेज पर तभी चढ़ेंगे जब वो अपने लेग्स को ब्रिंग अप कर लेंगे and seems like he is on that path. Blessing ने पहले तो दो ये पिक शेयर करी जिनमें ब्लेसिंग अच्छे तो लग रहे हैं अपर बॉडी के हिसाब से, बट लेग्स ब्लेसिंग की एक दूसरे के मुकाबले भी छोटे बड़े लग रहे हैं। और अगर आप गौर से देखोगे तो साथ ही ये, ये क्या बालियां वगैरह पहन ली है कानों में ब्लेसिंग ने। I don't know मैं शायद ये हैंड्स फ्री है जो फर्स्ट लुक में तो बालियों जैसी ही लग रही हैं, वैसे पहनी भी होती तब भी इसमें कोई गलत बात तो है नहीं, ये इनकी पर्सनल चॉइस है, राइट। बट इस स्टोरी में ब्लेसिंग हमें लेग्स ट्रेन करते हुए दिखे और बोल रहे हैं वी गॉट मैसिव गोल्स, मतलब बहुत बड़े बड़े गोल्स सेट कर दिए इन्होंने अपने लिए और इन्हें रीच करने के लिए मैसिव लेवल की डेडिकेशन चाहिए। और ब्लेसिंग की इस साल की ये परफॉर्मेंस एक वही सेटबैक था शायद जो ब्लेसिंग को चाहिए था in order to find himself. And I really hope Blessing इस बार नेक्स्ट सिक्स टू सेवन मंथ्स में सिर्फ और सिर्फ अपने लेग्स पर ही फोकस करें, क्योंकि अपर बॉडी इनकी कहीं भी लैक नहीं करती। But boss legs last time तो हमने ब्लेसिंग की तरफ से मान लिया था कि किसी ने इनके साथ प्रैंक कर ली होगी और झूठ बोल दिया होगा कि मेंस फिजिक की ही तरह से ओपन में भी अब लेग्स को जज नहीं करा जाता, इसीलिए लेग्स को छोड़कर आ गए थे। बट इस बार अगर ब्लेसिंग ने अच्छा परफॉर्म नहीं करा तो दूसरी बार हम ये बात तो मानने से रहे, राइट। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं लास्ट ईयर के फिफ्थ प्लेस होल्डर की, क्लासिक डिवीजन के, यानी कि सिंदबाद the Mike Sommerfield की। अब I don't know man क्यों मुझे इनको देखते ही सिंदबाद कैरेक्टर की याद आ जाती है, बट कुछ तो है।
लेकिन माइक अपनी एक next level physique update share करते हैं, जिसमें ना सिर्फ माइक बिगर लग रहे हैं बल्कि इंसेनली क्लासिक भी लग रहे हैं। His proportions are unreal. एक बहुत ही ज़्यादा क्लासिक स्ट्रक्चर जो नेक्स्ट लेवल एस्थेटिक है। माइक के फ्रेम पर कहीं पर भी वो स्कोप नहीं लगता कि यहाँ पर माइक कम है। इन्हें ये चीज़ और ऐड करनी होगी। No, in fact one of the most balanced and perfect classic physique जो माइक होल्ड करते हैं। Look at his quads guys, clean, separated और स्वीप्स। स्वीप्स तो देखो कैसे वेल डेवलप्ड हैं, पूरी तरह से पॉप आउट करती हुई। और इस बार मैं तो इन्हें फिर से टॉप सिक्स में देखता हूँ, बट इस डिवीजन का तो गाइस भगवान ही मालिक है। अभी ये लग रहे हैं टॉप सिक्स वाले, ऐसे ही आप दस क्लासिक एथलीट्स की प्रोफाइल खोलोगे तो वो दस के दस आपको ऐसे ही लगेंगे। बहुत ही यूनिक फिजिक्स एक दूसरे से and at the same time बहुत ही क्लासिक भी, क्योंकि इनको देखो Michael Daboul को last year first time top ten crack करा था और इनकी कंडीशनिंग की तो बात करने की जरूरत है ही नहीं। कंडीशनिंग वर्ड का और एक फाइबर वर्ड का, इन दोनों ही वर्ड्स का मीनिंग डिक्शनरी में आप ढूंढोगे तो आपको Michael Daboul लिखा हुआ मिलेगा। मतलब इतने फाइबर्स तो ग्रीन वेजिटेबल्स या फिर ओट्स में भी नहीं होंगे जितने अपनी बॉडी में होल्ड करते हैं। लुक एट हिम गाइस, इस वक्त ये हैं एट पाउंड्स हैवियर अपने करंट वेट कैप से इस थ्री वीक्स आउट अपडेट में, एंड एक बिगर, डेंसर और मोर फुलर Michael Daboul भी proper Christmas tree, proper fibres वही अपनी प्लास्टिक स्किन के साथ प्रेजेंट कर रहे हैं। अब सोचो नेक्स्ट थ्री वीक्स में ये क्रिसमस ट्री ये और भी कितना ग्रो कर लेंगे। बस अगर इनकी एक फिजिक और ज्यादा क्लासिक होती तो ये नहीं रुकते गाइस एक बिल्कुल ही टॉप के कंटेंडर बनने से। आई मीन कंडीशनिंग में तो ये, श्रेड्स में तो ये उर्स को भी बीट करते हैं, जो खुद एक मिसाल है पीक कैसे लानी है इस चीज की। इस साल माइकल ने पिट्सबर्ग प्रो और फिर न्यूयॉर्क प्रो दोनों ही शोज जीते और ये दोनों ही शोज गाइस बहुत ही ज्यादा बड़े शो थे with some crazy lineups, but Michael Daboul was totally unstoppable. I think Terence का और इनका एक मुकाबला अच्छा होगा क्योंकि अनडाउटेडली कंडीशनिंग में ये टेरेंस को भी बीट कर देंगे और स्ट्रक्चर और पोजिंग में टेरेंस इनको, तो ये एक अच्छी बैटल होगी जहां पर इवन इफ माइकल लूज भी कर जाए तब भी ये टेरेंस को इंसेनली पुश तो जरूर करेंगे। और रुकने वाले तो ये भी नहीं है हमारे इस साल के Masters Olympia champion classic physique division से Alex Combronero, मतलब वहां पर जीत कर भी इनका रुकने का मन नहीं करा। उल्टा ये तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि best package of the year, best package of the year guys मतलब मास्टर्स ओलंपिया से और आर्नोल्ड क्लासिक से भी best, cause if I am not wrong ये आर्नोल्ड क्लासिक में भी कम्पीट कर चुके हैं और लास्ट ईयर mr Olympia में इनकी एट्थ प्लेस आई थी और Mike Sommerfield की फिफ्थ, और उसके बाद भी इन्होंने Mike Sommerfield को प्लेसिंग में बीट कर दिया था। सो आप समझ सकते हो कितना ज्यादा पोटेंशियल ये रखते हैं। इनकी फिजिक का I am a fan क्योंकि प्रॉपरली फील्ड आउट फ्रेम पर बहुत ही ज्यादा राउंडर और ब्यूटीफुल मसल बैलीज है इनकी, और खुद को प्रूव भी ये कॉन्टिन्यूसली कर रहे हैं। एंड पीक गाइस सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, और लोगन फ्रैंकलिन की एनिमी जो उनसे दूर भागती रहती है, वो पीक ये मिस करना जानते ही नहीं है। बाकी सारे एथलीट्स पीक शायद इसीलिए मिस कर रहे हैं क्योंकि ये पांच छह ऐसे एथलीट्स हैं जिन्होंने पीक को पकड़ कर रखा हुआ है। अब वो जाए तो कैसे किसी और के पास। तो देखो इस बार टॉप सिक्स में क्रिस बोलने की जरूरत ही नहीं है, रमॉन और उर्स इन तीनों को तो मैं पक्का देखता हूँ, बट बाकी किसी का भी कहना बहुत ही मुश्किल है। बहुत एथलीट्स है guys way way deserving and कई डिजर्विंग वंस तो क्वालिफाइड भी नहीं हो पाए। सबसे ज्यादा स्ट्रांग डिवीजन है ये, और एलेक्स भी उन वेल डिजर्विंग एथलीट्स में काफी टॉप पर आते हैं। बस एक अपनी मुंडी को ये थोड़ा सा सीधा और कर लें, पता नहीं क्यों ये एक तरफ झुका कर रखते हैं अपने हेड को। वेल एनीवेज फाइनली मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा Alessandro से, जो Olympu Pro में कम्पीट कर रहे थे, और जबकि ये विनर तो नहीं थे, वहां पर जीते नहीं थे, बट उसके बाद भी एक ऐसी फिजिक आई जिसने सबकी ही आईज कैच कर ली। He was so damn big and so damn condition. मैंने ये साइज में तो इतने बिगर लग रहे थे कि it was surprising to think कि नेक्स्ट ईयर ये मेंस फिजिक के वेट कैप में कैसे सेट हो पाएंगे। एंड सब लोग इन्हें कमेंट सेक्शन में यही सजेस्ट करते हुए दिखे कि मूव कर जाओ क्लासिक डिवीजन में, क्योंकि ऑनेस्टली फिजिक में पोटेंशियल तो बहुत है, काफ़ी एस्थेटिक लाइंस वाली फिजिक है एंड कंडीशन भी काफ़ी ज़बरदस्त ये नेल करके आए थे with a really great and developed back. So classic में भी he can do really well. But बात वही है गाइस कि कॉम्पिटिशन इतना हो चुका है हर एक डिवीजन में, खास तौर पे क्लासिक में, कि वहाँ तो अच्छे अच्छे एथलीट्स मैंने बताया ना क्वालिफाई भी नहीं हो पा रहे हैं, यूं ही खो जाते हैं भीड़ में। But look at him here guys, absolutely massive, वो भी मेंस फिजिक में। तो पोटेंशियल बहुत है, but I think mens physique इनके लिए सही डिवीजन नहीं है, स्पेशली जब नेक्स्ट ईयर इनको वेट कैप हिट करना पड़ेगा। आई होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया हो, पसंद आया है तो प्लीज लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, इंस्टा पर फॉलो कर दो। Thank you, bye bye.